20 लाग से भी जादा स्टूडेंट्स हर साल परस्यू करते हैं एंजेनिरिंग प्रोग्राम और उन में से भी एक भारी मात्रा में स्टूडेंट्स परस्यू करते हैं डिप्लोमा इन एंजेनिरिंग और इसलिए now we have a large number of working professionals जो अपने करियर में कहीं रुप गए हैं क्योंकि उनके पास स्केवल डिप्लोमा है और टिग्री नहीं तो इसलिए आज में लेकर आई हूँ आपके लिए ये वीडियो जो जुड़ी है एंजेनिरिंग प्रोग्राम से और मैं बताऊंगी आपको आज वो यूनिवरस्टी ज जो आपको प्रोवाइट करेगी बी टेक एन एम टेक प्रोग्राम सो लेट्स के स्टार्टेड तो जैसा कि हम सब जानते हैं अगर आपके पास डिग्री नहीं तो आपका करियर कहीं रुख जाता है और बहुत सी जॉप अपरचुनेटीज के लिए आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं और इन्हीं बातों को मद्दे नजर रखते होएं AICT ने इंट्रिड्यूस किया बी टेक फो वरकिंग प्रोफेशनल और डिप्लोमा होल्डर्स तो आज मैं बताऊंगे आपको वह युनिवर्सटी जो आपको देगी बी टेक फो वरकिंग प्रोफेशनल और डिप एंट्री और एंड एंटेक प्रोग्राम वो भी लगबग सभी स्पेशलाइजेशन में यह युनिवर्सटी है यूजी सी एंटी और नेक एक्रेडिट तो जैसा कि मैंने बताया यह युनिवर्सटी देती है आपको बी टेक लेट्रल एंट्री जो कि एक तीन साल का लोमा होल्डर्स तो यह आपको देती है पांच स्पेशलाइजेशन इन बी टेक प्रोग्राम और शिक्स स्पेशलाइजेशन इन एंटेक प्रोग्राम यह यह युनिवर्सटी है एंटी अप्रोव और एक टेक्निकल युनिवर्सटी को एंटी अप्रोव होना चाहिए तो B.Tech in Civil Engineering, B.Tech in Mechanical Engineering, B.Tech in Computer Science, B.Tech in Electronics and Communication, B.Tech in Mechanical and Automobile Engineering, और ऐसे ही आपके पास से 6 Specialization in M.Tech program that are M.Tech in Civil Construction Engineering, M.Tech in Civil Structural Engineering, M.Tech in Mechanical Design Engineering, M.Tech in Mechanical Production Engineering, M.Tech in Computer Science Engineering, M.Tech in ECE Embedded System. अब सवाल आता है, Why is it important to do Technical Degree? वैसे तो इसका आंसर मैं आपको देही चुकी हूँ, बट स्टिल, आपके मन में ये सवाल आया होगा, कि अगर मैं Diploma Holder हुई, और मैं जॉब कर ही रहा हूँ, तो Why to pursue Technical Degree? So, Technical Degree लेने से, जैसा कि मैंने बताया, आपको बहुत सारी Job Opportunities प्रोवाइड होती हैं, आप बहुत सारे Sectors पर Apply कर सकते हैं, और इसका एक फाइदा ये हो रहे हैं, कि आपके पास जादा Experience होता है, क्योंकि आप Already Engineering Diploma करके, कहीं Job कर रहे होते हैं, तो आपके पास Degree अभी आ ऐसे भी सभी MNCs and सभी Industries Experience Candidates जाती हैं, तो आपके लिए एक Plus Point है, क्योंकि आप पहले से ही Experienced हैं and फिर आप एक Degree भी ले ले लेते हैं, Other than that, इस प्रोग्राम को करने के लिए आपको अपनी Job छोड़ने की भी जरूद नहीं है, यानि कि If you are doing Already a Job, आप कुछ सालों से Job करते आ रहे हैं, then आपको ये प्रोग्राम परसी करना है, तो आपको अपनी Job नहीं छोड़ने पड़ेगी, यानि कि ये 3 एर प्रोग्राम के साथ आप Job भी Continue कर सकते हैं और फिर आपके पास जादा Experience होगा and ये प्रोग्राम केवल 3 साल का है, यानि कि ये घटके 3 साल का हो जाता ह क्योंकि आप Already Engineering Diploma, अब बात करें इस University के Faculty Members की, तो ये University आपको देती है Highly Educated Faculty Member, जिनके पास है Individually 15 Plus Years of Experience और जो है M.Phil and PhD पास आउट, So now we will talk about the Learning Management System, यानि कि LMS, तो ये University आपको देती है Video Recorded Lectures and Live Lectures, Digital Library or Fully Fledged Laboratories for Practicals. So now we will talk about the Job Opportunities by doing B.Tech Literal Entry, यानि कि B.Tech for Working Professionals and Engineering Diploma Holders. तो आएए एक नजर डालते हैं वो सभी Job Opportunities पे जो आप पास सकते हैं B.Tech करने के बाद, आप बन सकते हैं Mechanical Engineer, Civil Engineer, Database Manager, Web Developer, Software Developer, IT Engineer, Data Scientist, Automobile Engineer, etc. Now the next is, हम नजर आलते हैं M.Tech कि Job Opportunities पे यानि कि M.Tech for Working Professionals. M.Tech करने के बाद, you can become Machinery Manager, Research Associate, Senior Engineer, Software Developer, Assistant Professor, Design Engineer, Software Engineer, Android Developer and so on. So still, the biggest question arises कि LinkGas University आपको कैसा placement देती है? तो LinkGas University बहुत सी अच्छी Firms के साथ, यानि कि बहुत सी अच्छी MNCs के साथ Associated है and it has very good hiring partners. तो यहां मैं आपको बताना चाहूंगे वो सभी Companies जहां आप जा सकते हैं इन प्रोग्राम्स को करने के बाद, from LinkGas University. तो आएए नजर डालते हैं उन पर, so the top companies are Reliance, NIIT, Mahindra, IBM, TCS, HCL, Huawei, Wipro, Everest, etc. तो यह थी हमारी आज की वीडियो जो थी LinkGas University पर जो आपको प्रोवाइट करती है, B.Tech Lateral Entry, an M.Tech for Working Professional Program और यह आपको one of the best programs प्रोवाइट करती है, with best placement and job opportunities. I hope आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी, अगर आपके मन में है कोई सवाल, तो हमें कमेंट सेक्षिन पर जरूर लिखें and हमारी इस चैनल को लाइक, शेर and सब्सक्राइब जरूर करें.